अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान दिल्ली का सर्वर सोमवार को छठे दिन भी ठप रहा। सूत्रों के मुताबिक हैकर्स ने संस्थान से क्रिप्टोकरेंसी में दो सौ करोड़ रुपए की मांग की है। हालांकि पुलिस ने इससे इनकार किया। सर्वर ठप होने के कारण सोमवार को भी सभी काम मैनुअल किए गए। पिछले बुधवार को हुए साइबर अटैक में तीन चार करोड़ मरीजों का डाटा खतरे में होने की आशंका है। भारतीय कंप्यूटर आपात प्रतिक्रिया दल सर्ट इन, दिल्ली पुलिस और गृह मंत्रालय के प्रतिनिधि जांच कर रहे हैं। दिल्ली पुलिस की intelligence fusion and strategic operations इकाई ने पच्चीस नवंबर को जबरन वसूली और साइबर आतंकवाद का मामला दर्ज किया था। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान दिल्ली का सर्वर कई दिनों से लगातार ठप चल रहा है। सूत्रों के मुताबिक N I C e hospital database व ई हॉस्पिटल के लिए एप्लीकेशन सर्वर बहाल कर दिए गए हैं। एन आई सी टीम एम्स में स्थित अन्य ई हॉस्पिटल सर्वरों से वायरस को स्कैन और साफ कर रही है, जो अस्पताल सेवाओं के वितरण के लिए जरूरी है। ई हॉस्पिटल सेवाओं को बहाल करने के लिए व्यवस्थित किए गए चार भौतिक सर्वरों को स्कैन करके डेटाबेस और एप्लीकेशन के लिए तैयार किया गया है। साथ ही एम्स के नेटवर्क सैनिटाइजेशन का काम जारी है। सर्वर और कंप्यूटर के लिए एंटीवायरस समाधान व्यवस्थित किए गए हैं। ये पाँच हज़ार में से लगभग बारह सौ कंप्यूटरों पर स्थापित किया गया है। सूत्रों के मुताबिक पचास में से बीस सर्वरों को स्कैन किया जा चुका है और ये गतिविधि चौबीस घंटे जारी है। सूत्रों के अनुसार एम्स के सर्वर में पूर्व प्रधानमंत्रियों, मंत्रियों, नौकरशाहों और न्यायाधीशों समेत कई अति महत्वपूर्ण व्यक्तियों का डाटा स्टोर है। इस बीच ई हॉस्पिटल डेटाबेस और एप्लीकेशन सर्वर का बैकअप लिया गया। एक आधिकारिक सूत्र के अनुसार एम्स में अन्य ई हॉस्पिटल सर्वर जो अस्पताल सेवाओं के प्रावधान के लिए आवश्यक हैं, एन आई सी टीम द्वारा स्कैन और साफ किए जा रहे हैं। इसके अतिरिक्त एम्स नेटवर्क सैनिटाइजेशन जारी है। डेस्कटॉप और सर्वर के लिए संगठित एंटीवायरस प्रोग्राम है, जो कि पाँच हज़ार मशीनों में से बारह हज़ार पर स्थापित किए गए हैं। अंदरूनी सूत्र ने कहा कि पचास में से बीस सर्वर का निरीक्षण किया गया और ये काम चौबीसों घंटे हो रहा है। नेटवर्क का पूर्ण स्वच्छता पाँच और दिनों तक जारी रहने की संभावना है। इसके बाद कई और तरीकों से ई हॉस्पिटल सेवाएं शुरू की जा सकती हैं। आपातकालीन, आउट पेशेंट, इन पेशेंट, प्रयोगशाला आदि सेवाओं सहित रोगी देखभाल सेवाओं को मैनुअल मोड पर जारी रखा जा रहा है। बता दें कि सेंधमारी का बुधवार को सुबह पता चला था। आशंका जताई जा रही है कि सेंधमारी के कारण लगभग तीन चार करोड़ मरीजों का डेटा प्रभावित हो सकता है। सूत्रों ने कहा कि सर्वर डाउन होने के कारण आपातकालीन इकाई में रोगी देखभाल सेवाएं, ब्राह्म रोगी, भर्ती रोगी और प्रयोगशाला अनुभाग को कामकाजी रूप से प्रबंधित किया जा रहा है। भारतीय कंप्यूटर आपात प्रतिक्रिया दल, सर्ट इन, दिल्ली पुलिस और गृह मंत्रालय के प्रतिनिधि रैंसमवेयर हमले की जांच कर रहे हैं। सूत्रों ने कहा, नेटवर्क को ठीक करने का काम पांच और दिनों तक जारी रहने की संभावना है। इसके बाद ई अस्पताल सेवाओं को चरणबद्ध तरीके से शुरू किया जा सकता है। आपातकालीन, ब्राह्म रोग, भर्ती रोगी, प्रयोगशाला सेवाओं सहित रोगी देखभाल सेवाओं का काम हाथ से किया जा रहा है। Video desk, Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।